तो फिल्म की शुरुआत में हम रे नाम के एक वॉलंटियर से मिलते हैं जिस पे spiderhead क्लिनिकल ट्रायल चल रहा है और ये ट्रायल्स को कंडक्ट कर रहे हैं स्टीव और मार्क नाम के दो साइंटिस्ट। और शुरुआत में रे को कुछ जोक सुनाया जाता है जिसे सुनकर रे हंसता है और फिर उसके बाद उसे बताया जाता है रवांडा में नरसंहार के बारे में, जिसमें आठ लाख से ज्यादा लोगों को मार दिया गया था और रे को चार बार उम्र कैद की सजा मिली थी। और शॉकिंग बात यह है कि वो जोक सुनकर भी हंस रहा था और नरसंहार की बात सुनकर भी वो हंस ही रहा था। और स्टीव ये देखकर मुस्कुराता है क्योंकि उसका ट्रायल सक्सेसफुल रहा। अब अगले दिन हम फिर से उसी साइंटिस्ट स्टीव एबनेस्टी को देखते हैं जो spiderhead रिसर्च सेंटर पहुंचता है, जहां बहुत सारे वॉलंटियर्स होते हैं जिन पर स्टीव अपने दवाई को टेस्ट करने वाला है। और स्टीव एक वॉलंटियर जेफ के ऊपर एक दवाई टेस्ट करता है। उस दवाई का नाम है एन फोर्टी और जेफ को ब्लाइंड फोल्ड करके कहीं ले जाया जाता है और हर वॉलंटियर के शरीर पे एक डिवाइस जिसे मोबी पैक कहते हैं लगाया जाता है, जिसके मदद से वॉलंटियर के शरीर में दवाई को इंजेक्ट कर दिया जाता है। अब उसी डिवाइस से दवाई को इंजेक्ट करने के बाद जब जेफ अपना ब्लाइंड फोल्ड हटाता है तो उसे सब कुछ कलरफुल जैसा दिखता है और जेफ एक लड़की लिजी के बारे में सोचता है जिसे जेफ पसंद करता है और दोनों इसी दवाई के बारे में बात कर रहे होते हैं। स्टीव जेफ से पूछता है कि तुम्हें कैसा लग रहा है। जेफ कहता है यहाँ सब कुछ बहुत खूबसूरत है। जेफ को वापस रिसर्च सेंटर लाया जाता है और जेफ अपने रूम में अकेला बैठा होता है और एक फ्लैशबैक को देखता है जिसमें जेफ अपनी गर्लफ्रेंड के साथ एक पार्टी एंजॉय कर रहा था और उस पार्टी से जब वो निकलता है तो उस कार का एक्सीडेंट हो जाता है। अगली सुबह स्टीव अपने दो वॉलंटियर्स जेफ और हैदर से बात करता है और स्टीव पूछता है कि जेफ तुम्हें हैदर कैसी लगती है, तुम हैदर को दस में से कितना दोगे? जेफ कहता है साढ़े सात और हैदर को पूछने पर वो बताती है कि वो जेफ को पाँच देगी। फिर दोनों पे एन फोर्टी ड्रग्स को टेस्ट किया जाता है जो उनके शरीर में उसी मूवी पैक से इंजेक्ट किया जाता है। इसके बाद वो दोनों एक दूसरे की तारीफ ही करते रहते हैं और थोड़े ही देर में दोनों एक दूसरे के ऊपर टूट पड़ते हैं, जैसे दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया हो। और ये दवाई एन फोर्टी प्यार का ही दवाई है। पर स्टीव कहता है अब देखना है कि दवाई का असर खत्म होने पर ये दोनों एक दूसरे के साथ कैसा बर्ताव करते हैं। और वो मार्क को कहता है कि उन्हें हैदर और जेफ पे नजर रखना होगा। फिर जेफ लीजी के साथ सारे वॉलंटियर्स के लिए खाना लेकर आता है और जेफ और हैदर एक दूसरे को वहाँ देखते हैं। फिर अगले ट्रायल में जेफ और सारा होते हैं। मार्क सारा और जेफ में एन फोर्टी यानी कि उसी प्यार वाले दवाई को डाल देता है और दोनों शुरू हो जाते हैं। फिर अगले सीन में मार्क जेफ का डिवाइस यानी कि मूवी पैक में दवाई को रिफिल करता है और बोलता है कि ट्रायल के समय ध्यान रखना कि कोई भी तुम्हारा मूवी पैक ना छुए वरना प्रॉब्लम हो जाएगी। और जेफ मार्क को बोलता है कि उसे किचन में अब लिजी के साथ काम नहीं करना, उसे किचन से हटवाने को बोलता है। फिर अगले ट्रायल में सारा और हैदर होती हैं और स्टीव के साथ जेफ भी बैठा होता है और एक रूम में और एक वॉलंटियर डेव होता है जिस पर भी एक दवाई को टेस्ट किया जा रहा है। वो खाना खा रहा है और खाना खाने के साथ साथ वो उल्टी भी कर रहा है, पर उसका भूख खत्म ही नहीं हो रहा। पता नहीं यहाँ कैसा एक्सपेरिमेंट चल रहा है।
स्टीव जेफ से पूछता है कि तुम हैदर और सारा के लिए क्या फील करते हो। स्टीव कहता है कि वो किसी को पसंद नहीं करता, पर उन ट्रायल्स में जो भी हुआ वो धीरे धीरे उसके दिमाग से धुंधला पड़ रहा है। और जेफ हैदर और सारा को डार्क एंड फ्लक्स देने से मना कर देता है, जो स्टीव उन दोनों पर डालना चाहता है, क्योंकि उस ड्रग से दर्द बहुत होता है जो झेला नहीं जा सकता। स्टीव बताता है कि वो जेफ से एन फोर्टी यानी कि लव एक्टिन यानी कि वही प्यार वाली दवाई के बारे में बहुत कुछ जानना चाहता है और बताता है कि जितना डोज तुम्हें और हैदर को दिया गया था उसका डबल डोज दिया गया था तुम्हें और सारा को, पर फिर भी जेफ का दोनों औरत के लिए एहसास एक जैसा है। अब ट्रायल को खत्म कर दिया जाता है और हैदर और सारा दोनों को वो भयानक दर्द वाला दवाई नहीं दिया जाता। और स्टीव जेफ से पूछता है कि अगर तुम्हें हमारे प्रोडक्ट्स को यूज करने का मौका मिलता इस एक्सपेरिमेंट से पहले तो तुम क्या करते। जेफ कहता है कि वो वक्त को पलट देता ताकि जेफ उस एक्सीडेंट में अपने दोस्त को बचा पाता। अब रिसर्च सेंटर में वापस आकर जेफ लीजी से मिलता है और दोनों कुछ बातें करते हैं। गार्ड्स जेफ को फ्री फ्राइडे के लिए बाहर लेकर जाते हैं, जिसमें जेफ अपने किसी खास को कॉल कर सकता है और जेफ एक पहाड़ के ऊपर जाता है जहां से वो एमा को कॉल करता है, लेकिन कॉल सीधा वॉइस मेल में जाता है और जेफ एमा को लीजी के बारे में बताता है। रिसर्च सेंटर वापस पहुंचकर जेफ सांता बनकर लीजी को क्रिसमस गिफ्ट देता है, पर उन्हें पता नहीं कि आज क्रिसमस है या नहीं, क्योंकि वो सभी सिविलाइजेशन से दूर एक आइलैंड में एक रिसर्च सेंटर में रहते हैं। अगले ट्रायल में जेफ और एक हट्टा कट्टा आदमी रोगन होते हैं और जेफ कहता है वो ये नहीं करेगा, उससे ये होगा ही नहीं। पर स्टीव कहता है रिलैक्स, आज कोई रोमांस नहीं होगा। और कुछ देर बैठे रहने के बाद स्टीव उन दोनों को जाने को बोलता है। जेफ गुस्से में स्टीव के पास आता है जहां हैदर बैठी होती है और वो हैदर से पूछता है कि स्टीव ने तुमसे क्या कहा, उसने जरूर तुमसे यही कहा होगा कि डार्क एंड फ्लॉक्स किसे देना है। और हैदर कहती है स्टीव ने ऐसा ही कुछ कहा था। स्टीव हैदर को जाने को बोलता है और जेफ स्टीव पे गुस्सा है कि यहाँ हर कोई किसी के साथ सेक्स कर रहा है, ये कैसा ट्रायल है, यहाँ क्या एक्सपेरिमेंट हो रहा है। स्टीव कहता है कि रूल्स वो नहीं बनाता, रूल्स प्रोटोकॉल कमेटी बनाती है और उसे एक पेपर दिखाता है। जेफ कहता है जो तुम कर रहे हो ये गलत है, पर स्टीव कहता है कि तुम अगर यहाँ नहीं होते तो तुम जेल में होते और तुम्हें यहाँ किसी चीज की कमी है क्या, कोई रोक टोक नहीं है, तुम फैसिलिटी में कहीं भी घूम सकते हो, अपना मनपसंद खाने का चीज खा सकते हो, तुम्हें हर चीज की आजादी है। और कहता है उसे बदले में बस थोड़ी इज्जत चाहिए। स्टीव का असिस्टेंट मार्क अभी थोड़ा मूड ऑफ है क्योंकि वो भी इस अजीबोगरीब एक्सपेरिमेंट से थक चुका है और वो फैसिलिटी से बाहर चला जाता है इस वीकेंड बाहर एंजॉय करने के लिए। तो वहीं स्टीव खुद में एन फोर्टी डालकर उस प्यार वाले ड्रग्स को एंजॉय करता है। जेफ लीजी से बात करता है स्टीव के साथ जो भी हुआ उसके बारे में, और लीजी को पता है कि अब जेफ उसके साथ किचन में काम नहीं करना चाहता है और पूछती है क्या तुम मेरे साथ रहना नहीं चाहते, क्या एमा इसकी रीजन है? पर जेफ कहता है ऐसा कुछ नहीं है, वैसे भी एमा मूव ऑन कर चुकी है, बस उसे एमा की एक बार आवाज सुनना पसंद है और जेफ लीजी को बताता है कि वो लीजी के साथ रहकर कैसा फील करता है। अब अगले दिन मार्क आकर स्टीव का मूवी पैक रिफिल करता है और मार्क स्टीव को इस दवाई के रिस्क के बारे में बताता है, पर स्टीव कहता है कि दूसरों से पहले हमें खुद पर इन ड्रग्स को ट्राई करना होगा ताकि अगर हम फेल हुए तो जवाब दे सकें। तभी वहाँ जेफ आ जाता है और स्टीव जेफ से अपना मूवी पैक और दवाई छुपा लेता है। फिर ट्रायल के लिए हैदर आती है और स्टीव कहता है डार्क एंड फ्लक्स हैदर को दिया जाएगा और ये प्रोटोकॉल कमेटी ने बोला है तो उन्हें ये करना होगा। और हैदर को डार्क एंड फ्लक्स देकर जेफ के फीलिंग को देखा जाएगा कि वो कैसे रिएक्ट करता है, उसमें हैदर के लिए फीलिंग्स है या नहीं। पर अंदर ही अंदर जेफ वो दर्द वाला दवाई हैदर को नहीं देना चाहता, इसीलिए वो स्टीव को बोलता है कि जाकर बॉस से बात करो। अब कॉफी लेने के बहाने वो बाहर जाता है और स्टीव लीजी से मिलता है और स्टीव लीजी के खाना बनाने के टैलेंट की तारीफ करता है और स्टीव से पता चलता है कि लीजी को जेल हुआ था और ये बात लीजी सबसे छुपा कर रखना चाहती है। अब स्टीव वापस आता है पर उसने फोन तो किया ही नहीं और वो जेफ को बोलता है कि उसने बॉस से बात किया पर वो नहीं माने और वही करना होगा जो उन्हें कहा गया है। इसलिए जेफ की परमिशन लेकर हैदर में डार्कन फ्लक्स इंजेक्ट कर देता है, जिसके बाद हैदर की हालत खराब होने लगती है और ये देखकर जेफ को ठीक नहीं लगता। पर अचानक से डोज ओवरफ्लो होने लगता है और मार्क देखता है कि वो डोज को कंट्रोल ही नहीं कर पा रहा, डिवाइस बंद ही नहीं हो रहा और मार्क को स्टीव अंदर भेजता है हैदर के पास और हैदर अंदर बहुत वायलेंट हो जाती है और वो खुद को मार देती है, जिसे देखकर स्टीव और मार्क हिल जाते हैं। अब स्टीव बाहर जाता है और हड़बड़ी में स्टीव के पॉकेट से चाबी गिर जाता है। स्टीव अंदर जाता है और जेफ वो चाबी उठाकर स्टीव के ड्रॉयर को खोल लेता है और एक लेटर हेड में नाम देखता है एबनेस्टी फार्मास्यूटिकल, जो कि स्टीव का सरनेम है। मतलब ये कंपनी स्टीव का ही है, कोई बॉस नहीं है। और उसे एक बिंगो कार्ड मिलता है जिसमें बिंगो लिखा है और उसके नीचे बहुत सारे नंबर्स हैं और स्टीव ने दवाई का नाम भी इसी पर रखा है। स्टीव अपने जगह पर आता है और जेफ जल्दी से ड्रॉयर को लॉक करके चाबी नीचे ही फेंक देता है। स्टीव चाबी को उठा लेता है और वो जेफ को बोलता है इसमें तुम्हारी गलती नहीं है, मार्क इस हादसे को रिपोर्ट करना चाहता है, पर स्टीव कहता है इसके साथ साथ मार्क का भी करियर खराब हो जाएगा, वो भी डूब जाएगा। इसीलिए स्टीव उसे समझाता है कि यहाँ पर सब कुछ ठीक है और ये तो ट्रायल में होता रहता है, पर मार्क के लिए कुछ भी ठीक नहीं है। अब स्टीव जाता है जेफ को समझाने कि ये साइंस है और साइंस का मतलब अनजान चीजों को ढूंढना है और एक्सपेरिमेंट में ये हादसे होते रहते हैं और अगर ये एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल रहा तो वो दुनिया को बदल देंगे। और स्टीव जेफ को रिलैक्स फील कराने के लिए दोनों एक दवाई जी फोर्टी सिक्स का यूज करते हैं, जिसके बाद दोनों टेंशन भुलाकर हंसने लगते हैं। अगले दिन लिजी पे ट्रायल चलता है और लिजी स्टेपलर से डरने लगती है एक दवाई के वजह से।
और ट्रायल के बाद लिजी अपना फीलिंग्स जेफ को बताती है। कहती है कि वो कई साल जेल में बिताई है, पर क्या ये जगह जेल से बेहतर है? और कहती है इससे अच्छा तो जेल का टॉर्चर था, कम से कम वो स्टेपलर से तो नहीं डरती थी। और जेफ से पूछती है कि तुमने इन सारे ट्रायल्स के लिए हाँ क्यों कहा? और जेफ कहता है क्योंकि वो डिजर्व करता है। और तभी हम एक फ्लैशबैक देखते हैं उसी रात का। पार्टी से निकलने के बाद जेफ के साथ कार में एमा भी होती है और कार का एक्सीडेंट हो जाता है, जिसमें जेफ तो बच जाता है, पर जब वो एमा को बचाने जाता है तो कार ब्लास्ट हो जाता है, जिसमें एमा मर जाती है। इसलिए हर बार एमा का कॉल वॉइस मेल में चला जाता है। लिजी जेफ को गले लगा लेती है और कहती है तुम अच्छे इंसान हो, मैं जानती हूँ। और दोनों किस करते हैं। जेफ और लिजी किचन में बात कर रहे होते हैं, तभी वहाँ स्टीव आ जाता है और स्टीव उन दोनों को देख लेता है एक साथ। और जब जेफ सो रहा होता है तो कैमरे पे स्टीव उसके रूम में लिजी का एक तस्वीर देखता है और खुद में एन फोर्टी इंजेक्ट करके सो जाता है। अब रात में स्टीव जेफ को अपने लैब में बुलाता है और बताता है कि कमेटी चाहती है कि तुम एक और मेंबर को डार्क एंड फ्लॉक्स देने की परमिशन दो। और अंदर होती है लिजी, इसलिए जेफ लिजी को डार्क एंड फ्लॉक्स देने से मना कर देता है। और स्टीव कहता है कि तुम रात भर अच्छे से सोच लो, कल सुबह बताना। फिर मार्क जेफ के रूम में जाता है उसका मूवी पैक चेक करने। तब जेफ मार्क को बताता है कि उसे पता है यहाँ कोई कमेटी नहीं है और ये कंपनी स्टीव का ही है, और पूछता है तुम ऐसे लोग के साथ काम क्यों कर रहे हो, तुम्हें तो बाहर कहीं भी काम मिल जाएगा। तब मार्क बताता है कि वो यहाँ आया था बस दुनिया का भला करने। जेफ कहता है वो तुम अभी भी कर सकते हो। अगले सुबह जेफ स्टीव के पास जाता है, पर वहाँ मार्क नहीं होता। स्टीव कहता है उसका तबीयत खराब है और आज लिजी पे वो ड्रग ट्रायल होने वाला है, उसी भयानक दर्द वाले ड्रग्स का। पर जेफ कहता है वो नहीं करने वाला, वो लिजी को डार्क एंड फ्लॉक्स नहीं देगा। ये सुनकर स्टीव गुस्सा हो जाता है और पूछता है तुम ये क्यों कर रहे हो, तुम लिजी से प्यार करते हो। ये जानकर कि लिजी जेल में थी, पर वो जेल में क्यों थी ये जानकर तुम उसे प्यार नहीं करोगे। पर जेफ कहता है वो जानना भी नहीं चाहता। और स्टीव लिजी को बोलता है बताने कि आखिर तुम जेल क्यों गई थी। और लिजी कारण बताती है कि उसके वजह से उसकी नौ महीने की बच्ची मर गई थी। और वो जेफ को बोलती है कि तुम ये एक्सपेरिमेंट करो क्योंकि ये मैं डिजर्व करती हूँ। और वो चिल्लाने लगती है मुझे वो दवाई दो। और जेफ वो दवाई रिलीज कर देता है। पर अचानक से स्टीव हंसने लगता है और ये स्टीव को भी नहीं पता ऐसे सीरियस सिचुएशन में वो हंस क्यों रहा है। और फिर पता चलता है कि जेफ स्टीव के मूवी पैक को कंट्रोल कर रहा है और जेफ स्टीव में डार्क एंड फ्लॉक्स रिलीज कर देता है। और जेफ बताता है कि मार्क पुलिस को बुलाने गया है, उसका तबीयत खराब नहीं है। और बताता है कि तुम हम पर बी सिक्स टेस्ट कर रहे थे और ये दवाई यानी कि बी सिक्स लोगों को तुम्हारा गुलाम बना देती है। पर स्टीव बताता है जेफ को कि वो एक दुनिया बनाना चाहता है जहां सब एक दूसरे की बात मानते हो, दुनिया में सबका भला हो, इसलिए उसने बी सिक्स को बनाया। पर अपना एक्सपेरिमेंट फेल होता देखकर स्टीव डरता है कि अब उसे जेल हो सकता है और जेफ स्टीव से जबरदस्ती मेन डोर खुलवाता है। पर स्टीव जेफ पे हमला करता है और वो डिवाइस लेकर लिजी पे डार्क एंड फ्लॉक्स का चार वायल रिलीज कर देता है और डिवाइस को तोड़ देता है।
जेफ और स्टीव के बीच फाइट में स्टीव का मूवी पैक खराब हो जाता है और जेफ जाकर लिजी को बचाता है और उसके मूवी पैक से बचा हुआ आई सिक्स यानी कि डार्क एंड फ्लॉक्स निकाल देता है। फिर दोनों वहां से भागते हैं और स्टीव अपने सारे वॉलंटियर को भड़काता है कि जेफ और लिजी यहाँ से भाग रहे हैं और उन्हें पकड़ने, और सारे वॉलंटियर्स में बी सिक्स ड्रग्स है, इसीलिए वो स्टीव की बात मानते हैं। और स्टीव फैसिलिटी की तरफ पुलिस को आते हुए देखता है और सारे वॉलंटियर से लिजी और जेफ लड़ते हैं और स्टीव अपना बचा हुआ दवाई लेकर प्राइवेट जेट से भाग जाता है। पर स्टीव में दवाई का असली असर दिखने लगता है। वो एक ही समय में हंस रहा है, रो रहा है और देखता है कि पुलिस फैसिलिटी में पहुंचने वाले हैं और मार्क जो पुलिस के साथ है वो स्टीव को भागते हुए देखता है। जेफ और लिजी भी एक बोट में बैठकर भाग जाते हैं और उस डार्क एंड फ्लॉक्स दवाई की वजह से स्टीव अपने सामने सूरज को चमकता हुआ देखता है और स्टीव अपने जेट को लेकर एक पहाड़ में क्रैश कर जाता है और जेफ और लिजी वहां से निकल जाते हैं। और इसी के साथ spiderhead movie यहीं एंड होती है। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे ही मूवीज और टीवी सीरीज एक्सप्लेनेशंस के लिए।